हेलो बच्चों, मैं हूँ सविता जैन। आइए आज हम पढ़ते हैं कक्षा नौवीं का SANSKRIT चतुर्था पाठ सुभाषितानि। ठीक है। तपो बलम तापसा नाम ब्रह्मा ब्रह्मविदाम बलम हिंसा बलम साधुनाम क्षमा गुणवताम बलम। तापसा नाम अर्थात होता है सन्यासियों का, ब्रह्मा अर्थात परमात्मा, वेद, ब्रह्माविदम ब्रह्मज्ञानियों का, ठीक है। और असाधु नाम अर्थात होता है दुर्जनों का, गुणवत्ताम अर्थात गुणवानों का अर्थात सज्जनों का। इसका अर्थ हुआ तपस्या जो है सन्यासियों का बल है। तप करना, तपस्या करना किसका बल है? सन्यासियों का बल है। और ब्रह्मा का जो है ब्रह्मज्ञानियों का बल वेद है। हिंसा जो है वह दुर्जनों का बल है, ठीक है। और सज्जनों का बल क्या है? क्षमा है, ठीक है। ओके बेटा, आइए देखते हैं हम दूसरा श्लोक। उद्योगे नास्ति दारिद्र्यम जप्तो नास्ति पातकाम मौने च कलहो नास्ति नास्ति जागृते भयम। उद्योगी अर्थात होता है उद्यम, परिश्रम, दारिद्र्यम अर्थात गरीबी या निर्धनता, जपता अर्थात होता है जप से, ईश्वर का नाम लेने से, जप करने से, पाप काम अर्थात होता है पाप, ठीक है, कलह अर्थात झगड़ा, और जागृति अर्थात होता है जागरूक या फिर सतर्क। ओके, इसका अर्थ इस प्रकार होगा, परिश्रम करने पर निर्धनता नहीं होती, परिश्रम करने पर निर्धनता नहीं होती, जप करने पर पाप नहीं होते, मौन रहने पर कलह नहीं होता अर्थात लड़ाई झगड़े नहीं होते, सतर्क रहने पर भय नहीं होता। ओके, विद्या विवादाय धनम मादाय शक्ति परेशान परपिंडनाय खलश साधु साधोर विपरीत एतम ज्ञानाय दानाय च रक्षणाय। ओके, विवादाय अर्थात क्या हुआ? विवाद के लिए। मदाय अर्थात क्या होता है? मद, ठीक है, अहंकार, परेशान यानी दूसरों के लिए, पर पीड़नाय अर्थात होता है दूसरों को दुख देने के लिए, खलश अर्थात दुष्ट, साधोर विपरीत एतम, साधु मीन्स सज्जन होता है, विपरीत एतद मीन्स होता है इसके विपरीत, ठीक है। अर्थात दुष्ट की विद्या जो होती है केवल विवाद के लिए होती है। यदि दुष्ट व्यक्ति के पास विद्या है तो वह केवल विवाद का विवाद ही करेगा, ठीक है। यदि धन है तो क्या करेगा? मद के लिए होता है, अहंकार के लिए। और यदि शक्ति है तो वह क्या करेगा? दूसरों को परेशान करेगा, ठीक है, दूसरों को शक्ति है, दूसरों को दुख देने के लिए होती है। इसके ठीक विपरीत क्या हो जाता है? खलश साधोर विपरीतम, अर्थात इसके विपरीत क्या हो जाता है? यदि सज्जन व्यक्ति वहीं पर है तो यदि उसके पास सज्जन व्यक्ति के पास यदि विद्या है तो वह किसके लिए हो जाएगी? ज्ञान के लिए हो जाएगी विद्या है तो। और धन यदि है तो वह किस काम आएगी? दान के काम आती है। और यदि शक्ति है तो वह दूसरों की रक्षा के लिए होती है। ओके बेटा, समझ आ रहा है ना आप लोगों को? आइए अब देखते हैं फोर्थ श्लोक। एषां न विद्या न तपो न दानम ज्ञानम न शीलम गुणो न धर्म ते मृत्युर्लोके भूमि भारभूता मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति। शीलम अर्थात होता है चरित्र, मृत्युर्लोके अर्थात होता है मृत्युलोक में, भूमि अर्थात होता है पृथ्वी पर, भारभूता अर्थात होता है भार स्वरूप, मृगा मृग हिरण चरंती चरते हैं, विचरण करना यानी चरंती यानी चरते हैं, विचरण करते हैं। ठीक है, तो जिसके पास ना तो विद्या है, ना तप है, ना दान है, ना ज्ञान है, ना उसका चरित्र उत्तम है, ना उसके पास गुण है और ना ही धर्म है। ठीक है, वे इस मृत्यु लोक पे, मृत्यु लोक पे भूमि पे अर्थात भारभूता अर्थात भार तुल्य हैं। मनुष्य रूपेण मृगाश्चरन्ति, मनुष्य के रूप में पशु के समान वे विचरण करते हैं। ओके, ये देखेंगे अपन पांचवा जो है, सुखार्थिना कुतो विद्या नास्ति दुखार्थ विद्यार्थिना सुखम, सुखार्थी वा त्यजेत विद्या, विद्यार्थी वा त्यजेत सुखम। ठीक है, ये फिफ्थ है। सुखार्थिना अर्थात सुख चाहने वाला, ठीक है, और कुतः मीन्स कहाँ, नास्ति मीन्स नहीं, विद्यार्थी ना विद्यार्थी, ठीक है, त्यजेत अर्थात क्या होता है, त्याग दें या फिर छोड़ दें। ठीक है, तो सुख चाहने वालों को विद्या कहाँ, अर्थात जो विद्यार्थी सुख चाहता है उसके पास विद्या नहीं होती। ठीक है, इसलिए सुख चाहने वाला व्यक्ति विद्या प्राप्त नहीं कर सकता। उसे विद्या प्राप्त करने के लिए क्या करना होगा, सुख का त्याग करना होगा। ठीक, और विद्या प्राप्त करने की इच्छा रखना होगा। ठीक है, अर्थात इसका अर्थ ये हुआ कि सुख चाहने वालों को विद्या कहाँ, ठीक है, और, और इसलिए सुख चाहने वाला व्यक्ति को, विद्यार्थी को क्या करना चाहिए, अपनी सुख त्याग देना चाहिए और विद्या ग्रहण करनी चाहिए।
ठीक? छिन्नो अपि रोहति तरु क्षीणो उपचियते पुनश्चंद्र इति विस्मृतः सन्तः संतप्यन्ते न लोकेषु। छिन्नो अपि रोहति तरु, छिन्नो अपि अर्थात यानी काटने पर, तरु अर्थात वृक्ष, रोहते अर्थात बढ़ता है, उपचियते अर्थात क्या होता है मालूम है? बढ़ना, बढ़ जाता है। ठीक? वृष्मृतः, वृष विम विचार करते हुए, इति अर्थात इस प्रकार काटने पर भी वृक्ष बढ़ते हैं, ठीक है, घटने पर भी चंद्रमा जो होता है वह पुनः बढ़ता है। इसी तरह संसार में सद्विचार रखते हुए संत कभी दुखी नहीं होते। जिस तरह हम वृक्ष को काटते हैं तो और भी बढ़ते जाता है, और जो चंद्रमा जो है पुनः घटने के बाद फिर से बढ़ता है, उसी तरह संसार में क्या करना चाहिए? सद्विचार करते हुए संसार में सद्विचार करते हुए कभी भी संत को दुखी नहीं होना चाहिए। यथा चतुर्भिः कनकम परिच्यते निघर्षण छेदन ताप ताड़नाय तथा चतुर्भिः पुरुषः परिच्यन्ते त्यागेन शीले गुणेन कर्मणा। निघर्षण मीन्स घिसना, छेदन मीन्स काटना, ताप मीन्स तपना, ठीक है, ताड़न मीन्स होता है पिटना, परिच्छयते, परिच्छयते अर्थात होता है परीक्षण करना। जिस तरह घीस कर, काट कर, आग में तपा कर और पीट कर, इन चार विधियों से सोने की परीक्षा की जाती है, उसी तरह त्याग, शील, गुण और कर्म, इन चार से पुरुष का भी निरीक्षण किया जाता है। ठीक है। न सा सभा यत्र न सन्ति वृद्धा न ते वृद्धा ये न वदन्ति धर्मं, नाशो धर्मो यत्र न सत्यमस्ति न तत्सत्यं यच्छलेन यच्छलेन अभ्युपेतम। वृद्ध अर्थात वृद्ध, अनुभवी व्यक्ति जो होते हैं, या तथा जो, और अभ्युपेतम अर्थात क्या होता है? युक्त। ठीक है। वह सभा सभा नहीं, नाशा सभा यत्र न सन्ति वृद्धा, वह सभा सभा नहीं जिसमें वृद्ध ना हो, वह वृद्ध वृद्ध नहीं जो धर्म की बातें ना करता हो, और वह धर्म धर्म नहीं जिसमें सत्य सत्यता ना हो, और वह सत्य सत्य नहीं जो छल कपट से युक्त हो। ओके, आगे देखते हैं। पुष्पे गंधम तिले तैलम काष्ठे अग्निम पयसि धृतम इच्छो इच्छौ गुणम तथा देहे पश्चात्मानं विवेकतः।
पश्यसि अर्थात क्या होता है? दुख। धृतम अर्थात घी। इक्षा अर्थात इख, ठीक है, गुड़म अर्थात गुड़। जिस प्रकार पुष्प में गंध, तेल और पुष्प में गंध सुगंध होती है जो, ठीक है, तिल में जो तेल होता है, लकड़ी में क्या होती है? अग्नि होती है, दूध में क्या होता है? घी होता है, ईख में क्या होता है? गुड़ होता है। उसकी ही भांति शरीर में विवेक पूर्वक आत्मा को देखना चाहिए। उसी तरह हम अपने शरीर में अपनी आत्मा को बुद्धि से, विवेक से देखना चाहिए। ठीक है। सत्येन धार्ये पृथ्वी, सत्येन तप्ते रवि, सत्येन वाची वायु सर्व सत्ये प्रतिष्ठितम। धार्यते अर्थात धारण किया हुआ, तपते अर्थात तप चमकता है, ये तपस तपता है, वाति अर्थात बहता है। सत्य द्वारा पृथ्वी को धारण किया जाता है। किसके द्वारा? सत्य के द्वारा पृथ्वी को धारण किया जाता है। सत्य द्वारा सूर्य चमकता है, प्रकाशित होता है। सत्य द्वारा वायु प्रभावित होता है। सब कुछ सत्य से ही प्रतिष्ठित होता है। ये है आपका सुभाषितानी पाठा चतुर्थ चतुर्था पाठा सुभाषितानी। मुझे उम्मीद है इसमें दस श्लोक हैं, आपको समझ आ गए होंगे। यदि कोई भी श्लोक आपको समझना है जिसका अर्थ न बने, आप मुझसे पूछ सकते हैं। और सुभाषितानी से कम से कम आप चार श्लोक याद करेंगे। ओके, चार श्लोक मुझे याद करेंगे और मैं जब पेपर होगा तो आप उसे लिख कर दिखाएंगे। ठीक है, और इसका अर्थ आप लिख लेना, सभी श्लोकों का अर्थ लिख लेना। इसके शब्दार्थ इस प्रकार हैं। शब्दार्थ ब्रह्माभिदम ब्रह्म ज्ञानियों का, पात का मीन्स पाप परेशान दूसरों के लिए, परपीड़ना यानी दूसरों को दुख देने के लिए, खलस यानी दुष्ट का, भुवि यानी पृथ्वी पर, रोहित यानी चढ़ता है बढ़ता है, उपजिते बढ़ता है, वृष्मिनता विचार करते हुए, मृगा अर्थात पशु या हिरण, अभ्युपेतम युक्त और इच्छा यानी इख में, धारित में धारण किया हुआ। वैसे मैं श्लोक पढ़ाते समय आपको सारे शब्दार्थ बता दी थी, फिर भी आप इस शब्दार्थ को अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे। उसके पश्चात आप अपनी कॉपी में अभ्यास कर लेंगे, अपनी कॉपी में अभ्यास कर लेंगे। जो अभ्यास आपसे ना बने आप मुझे पूछ सकते हैं। यहाँ पर दिया हुआ संधि करना है, ठीक है। छिन्नो अपि छिन्ना धन अपि क्षीणो उपच्यते क्षीणः अप्युच्यते, ठीक है। मृग पुनश्चंद्रः पुनः धनचंद्रः मृगाश्चरन्ति मृगाधनचरन्ति नाशौ नाधंशौ यच्छलेन यच्छलेनाभ्युपेतं यच्छलेन अभि उपेतम। ठीक, इस प्रकार आप इसको सारे एक्सरसाइज को, सारे अभ्यास को अपनी कॉपी में कर लेंगे। इसके पश्चात क्वेश्चन आंसर करेंगे।
काष्ठे अग्नि, काष्ठे अग्नि वायुश्च वायु च पश्चात्मानं पश्चात्मानम। ठीक है, ये है हमारे क्वेश्चन आंसर कर लेंगे, इसको हिंदी भाषा में उत्तर देना है। फिर उसके बाद खाली स्थान दिया हुआ है, ये आप पूरा कर लें कर लेंगे, सारे एक्सरसाइज आप कर लेंगे, मुझे कॉपी चेक कराएंगे, इसके पश्चात अपन पढ़ेंगे आ, आगे का पार्ट। Okay, bye.